दोस्तों आप लोगों ने बहुत सारे फुल सर्विस ब्रोकर्स, डिस्कॉन ब्रोकर्स देखे होंगे मगर आज इस वीडियो में हम आपको ऐसे ब्रोकर की जानकारी देने वाले हैं जिसको रियल में जीरो हीरो कहा जाता है हाँ दोस्तों जिसका नाम है फिन वैसिया जरूर देखे चले दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किये वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों फिन वैसिया चंदीगड की एक कंपनी है इन्हों ने अपने शुरुआत की 2016 में और 2016 से लेकर अभी तक इनके 39,600 से भी ज्यादा इनके अक्टिव क्लेंट हो चुके है दोस्तों फिन वैसिया सिर्फ इंडिया में ही नहीं बलके इंडिया के सिवा अधर 14 कंट्रीज में भी अपना सर्विस प्रोवेड करते हैं दोस्तों फिन वैसिया आफर करता है lifetime free zero brokerage trading services और जब इसमें trading करना चाहे तो इसमें commission भी कुछ भी देना नहीं पड़ता बट यहाँ पर clients को taxes and transaction charges जो है वो सिर्फ वही उनको देना पड़ता है मगर यहाँ पर फिन वैसिया अपने जो platforms हैं जो software हैं उनके लिए कुछ monthly fees जो है वो हमें pay करना पड़ेगा जो के other discount broker को अगर हम compare करेंगे तो उनके जो charges होते हैं उसके comparison में यह 90% से भी कम होता है दोस्तों अभी हम बात कर लेते हैं फिन वैसिया के जो account opening के charges के बारे में दोस्तों यहाँ पर आपको DMAT account and trading account open करने के लिए कुछ भी charges नहीं देना पड़ता बिल्कुल zero होता है और जो DMAT account AMC होता है जिसे annual maintenance charges कहते हैं यह भी बिल्कुल free है कोई charges यहाँ पर देना नहीं पड़ता और अभी हम फिन वैसिया के broker charges की details देखेंगे जैसे के फिन वैसिया को zero hero broker कहा जाता है यह इसी लिए है कि यहाँ पर आपको कोई भी trading brokerage देना नहीं पड़ता यहाँ पर चाहे intraday हो या equity हो और equity futures, future and options और MCX commodity के लिए यहाँ पर आपको कोई भी charges नहीं देना पड़ता बिल्कुल जो brokerage होता है वो total zero होता है और अभी हम फिन वैसिया के चंद hidden charges के बारे में बता देते हैं दोस्तों हम फिन वैसिया में अपना dmate account मनाने से पहले इन hidden charges को देखना ज़रूरी होता है दोस्तों फिन वैसिया के जो safters हैं जिने हम trading करने के लिए यूस करते हैं उनके लिए हमको मंतली कुछ fee देना पड़ता है वही इनके hidden charges होते हैं तो fee कितना है अभी हम बता देते हैं इनका जो safter है NSC Now इसमें NSC में अगर आप trade करेंगे तो आपको कुछ भी देना नहीं पड़ेगा charges अगर BSC में आप trade करना चाहोगे तो यहाँ पर रूपीस 149 रूपीस यहाँ पर आपको पे करना पड़ेगा और इनका जो safter है NEST इसके लिए आपको 49 रूपीस पर मंत fee पे करना पड़ेगा एक्चेंज के हिसाब से और 99 रूपीस जो separate fees होता है इस software में अगर आप bracket adder लगाते हैं तो इसके लिए आपको separately रूपीस 99 bracket adder के लिए आपको देना पड़ेगा और प्रिस्टो जो इनका आगला safter है इसके लिए आपको मंतली 1599 रूपीस चार्ज करते हैं और blitz trade के लिए जो इनका software है इसके लिए मंतली रूपीस 2999 रूपीस यहाँ पर pay करना पड़ता है और call and trade charges बिल्कुल free में यह provide करते हैं और dp charges delivery के लिए यह रूपीस 9 पर transaction लेते हैं यह charges equity delivery अगर आप sell करेंगे सिर्फ selling side ही आपको लिया जाएगा और जो scalper T जो इनका mobile application होता है यह हमें बिल्कुल free में provide करते हैं यहाँ पर कोई charges कोई monthly pay करना नहीं पड़ता अभी हम finvaysia के चन्द advantages को देख लेते हैं और इसके बाद में हम disadvantages भी देखेंगे दोस्तो इससे पहले हमारा एक छोटा सा request है वीडियो को like कीजिए और channel को subscribe कर लिजिए यहाँ पर आपको stock market related बहुत ही valuable information मिलती रहती है दोस्तो अगर आपने अभी तक अपना demand account नहीं बनाया तो demand account open करने का link हमने इस video के description में दे दिया है वहाँ पर जाकर आप अपना demand account बना सकते हो उस link के जरे अगर आप अपना demand account मनाते हो तो आपको 300 reward point भी मिल जाते हैं तो finvaysia जो है commission free online trading हमें यहाँ पर offer करते हैं हमें सिर्फ यहाँ पर taxes and transaction charge 80 हमें यहाँ पर देना पड़ता है और number two scalper tea यह जो application है यह website और mobile trading के लिए होता है यह हमें बिलकुल free में provide करते हैं trading करने के लिए यहाँ पर आप चाहे intraday हो या equity हो option and future mcx सब कुछ यहाँ पर free में trade कर सकते हैं number three जो है यह हमें research and analysis provide करते हैं आप सभी को पता है research and analysis सिर्फ full service broker provide करते हैं और कोई discount broker provide नहीं करते उसके comparison में हमें यहाँ पर discount broker ही हमें research and analysis हमें offer करते हैं और number four जो है यहाँ पर हमें trading and demand account बिलकुल free में open हो जाता है और number five हमें जो demand account open करने के लिए सिर्फ यहाँ पर five minutes में हम आपने online के जरिए online दोरा हमारा जो demand account है open कर सकते हैं और number six यहाँ पर हमें call and trade जो call and trade का जो option है वो हमें बिलकुल free में यहाँ पर हमें मिल जाता है और number seven फिन वेसे जो है हमें आलगो ट्रेडिंग टूल भी हमें offer करते हैं ऐसे बहुत कम डिस्कॉर्ण ब्रोकर हमें देखने को मिलते हैं जो हमें आलगो ट्रेडिंग टूल प्रोवाइट करते हैं और number eight जो है हमें online चार्ट सपोर्ट मिल जाता है जो इनके ट्रेडिंग वेसेड होते हैं वहाँ पर हमें directly online हम चार्ट कर सकते हैं हमें सपोर्ट मिल जाता है और number nine हमें यहाँ पर online IPO अप्लिकेशन उपलब्ध होता है और finally number 10 हमें यहाँ पर आडवांस जो आड़र्स होते हैं लाइक ब्रैकेट आड़र्स कवर आड़र्स after market orders यह सुब facilities हमें यहाँ पर मिल जाते हैं और अभी चलिए दोस्तों हम फिन वेसेड के disadvantages के बारे में जान लेते हैं दोस्तों DIY जिसको कहते हैं do it yourself जो के हमें यहाँ पर trade अपने आप से लेना पड़ेगा हमें यहाँ पर कोई support गोई idea यहाँ पर वो provide नहीं करते अपना trade ह हम खुद से हमें लेना पड़ेगा नमबर दो यहाँ पर हमें margin और लिवरेज थोड़ा कम मिलता है अजर ब्रोकर को कंपार करेंगे तो यहाँ पर हमें थोड़ा कम लिवरेज मिलेगा वैसे तो आपको पता है कि margin और लिवरेज तो totally खतम हो चुका है सभी ने जो नाया कि इससे चक करेंगे तो अदर डिस्कॉंट ब्रोकर से भी और जो फिन वेस है कि कंपार में सेम ही आ जाता है और नमबर तीन जो इस कैल पर टी साफ्टेर हमने बताया जो बिलकुल मुफ्त में हमें प्रोवेड करते हैं वहाँ पर हमें सिर्फ और सिर्फ एक मिनिट की चार देखना पड़ेगा और नमबर चार अडवांस अड़र ट्राइप लिए यह अलेक से चार्ज करते हैं और नमबर पांच इनके जो आडवांस ट्रेडिंग प्लाटफर्म से लाइक एनसी नाव यह इस्टी नेस्ट जो साफ्टेर्स हमने बताए और भी कुछ साफ्टेर्स क ही किवांस और टार द्राजय से वह में देना ही पड़ता है और नमबर साथ हैं यहां पर हमें जी टी सी आडर जो कहते हैं वह में यहां पर अवेलिबल नहीं होता और नम्बर आट यहां पर हमें मॉर्जिन फंडिंगह और और नमबर 10 यहां पर हमें 3 in 1 आकॉंट नहीं मिलता जैसे कि 3 in 1 आकॉंट कहते हैं DMAT आकॉंट ट्रेडिंग आकॉंट और जो बैंक आकॉंट होता है यह तीनों मिला कि 3 in 1 आकॉंट कहते हैं जैसे कि एक discount broker है यहां पर हमें सिर्फ DMAT and trading आकॉंट आवेलेबल होता है चलिए अभी हम Finvesia की margin और leverage को देख लेते हैं जैसे कि यहाँ पर equity delivery के लिए आपको 1x margin leverage मिल जाता है और equity intraday के लिए आपको 5x यहाँ पर margin मिल जाता है और जो है F&O equity currency and commodities के लिए आपको 100% span margin मिलता है जो के 1x होता है तो चलिए फैनली हम Finvesia के stars and ratings को देख लेते हैं वो और आल इनका जो rating है वो 4.4 होता है out of 5 और जो इनका fees and charges का rating है वो है 4.6 out of 5 और brokerage जो rating है वो 4.9 होता है out of 5 और जो usability है जो platform usability है वो है 3.4 out of 5 और जो customer service है जो service यह provide करते हैं customers के लिए इनके clients के लिए उसका rating है 4.1 out of 5 और जो research capabilities है इनका rating है 2.8 out of 5 तो वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो कैसा लागा comment कीजिए और चैनल को subscribe कीजिए